तो आप कबसे हैं राजनीती में? मैं राजनीती में स्टूडेन लाइफ से हूँ मैं अपनी इनुष्टी में प्रेजडेन था ट्वाइस और जिस साल में इनुष्टी छोड़ रहा था तभी मुझे चरण सिंग जी ने बुलाया और चरण सिंग जी के तब 30 MLA छोड़ गये थे किस साल के बाद है यह यह देट इस 1973 तो उन्होंने का सुक्वाल देखो बेईमान मैंने पार्टी बनाई थी किसानों कि यह मुझे छोड़ गये मेरा हाथ पकड़के उन्हें बड़ा इमोशनल होके कहा कि तुम इस पार्टी को संभालो किसानों की पार्टी है और किसी से बात मत करो अभी जाके मेरी मीटिंग है शाम को पांच बज़े जीम खाना में उससे पहले एनॉंस कर दो तुम मेरे साथ हो और किसी से मत मशुड़ा जैसे उन्होंनों कहा था वैसे ही किया और नेक्स दे आ गया कि मैं उनके साथ हो न सारी पार्टी में जी सौंग दी जनल सेक्रेटी बना दिया उसके बाद उन्हें MLA लड़ाया तो मैं सब भी साल की उमर में 74 में MLA हो गया फिर राजसरभा का मेंबर हुआ दो बार लोग सभागा हुआ मिनिस्टर हुआ और अब गवर्नर हुआ तो तब से लड़ाई जगड़ा कुछ ना कुछ चलता रहता है बट होल टाइम पॉलिटिक्स में आ गया फिर प्रेक्षिस वगेरा नहीं कर पाया तो कैसे थे वो चरण सिंग जी वो अच्छे थे उनकी दिक्कत क्या थी कि उनको किसी भी तरह प्राइम मिनिस्टर बनने का एक सपना देखते थे वो तो उसमें उन्हों नहीं दरुदर किया और हो कल्चर इमांदार बहुत स्वीट आदमी थे पर ये मतलब हमारे जो पॉलिटिशन के काफी लोगों को ये हो जाती है कि बस बनना ही बनना मतलब सब कुछ कॉंप्रमाइज करके बनना मैं आपको कहरा हूँ आपकी पूरी जो स्टेंथ है जो किसी के पास नहीं है वो यह है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए इस सामने वाले सब खलास हो जाते हैं पर यह होता क्यों है कि मतलब इतनी मतलब इंपेशन हो जाती है कि बस हर हालत में ही मतलब काफी पॉलिटिशन ऐसे होता है आजादी के फ्वारण बात तो राजनीटी एक तरह से करत वे था और लोंक करते थे उसको उस तरह फिर यह profession हो गया और अब यह business हो गया है आप जम्मू कश्मीर में जब थे मतलब बड़ा complicated time थी बहुत complicated उसके बारे में आपकी क्या राय है मेरी यह राय है के जम्मू कश्मीर को आप जबरदस्ती या फौज से ठीक नहीं रख सकते हैं वहां के लोगों को जीत के आप कुछ भी कर सकते हैं और वहां के लोग amiable है ऐसा नहीं के impossible है मैंने तो देखा मैंने उनको अपने साथ किया आपने अंदर से detail से देखा solution वहां किस बेसिस पर आएगा इमीजेटली तो उनकी statehood वापस करना चीए उनको इतना 370 नहीं चुभा जितनी statehood लेकर union territory बनाना चुभा और union territory इन्होंने किस लिए बनाया जो मुझे लगता है मुझे नहीं बताई वो बात इनको यह अंदाजा था कि पुलिस रिवोल्ट कर जाएग तो एक तो statehood और इनका promise भी है में शाह का house में उसको immediately वापस करना चीए और फिर election करा देने चीए बट जब मैं जमू गया यह जमू के लोगों को भी लगता है कि हमारा मतलब statehood ले लिया तो वो भी खुश नहीं है सबसे ज़्यादे कोई चीज चुभी है तो यह मतलब कर क पुल्वामा में इनोंने उसको इग्नॉर किया और पुलिटिकल इस्तेमाल किया अपने लिए क्योंकि उसमें इनकी स्पीचिस हैं जिसमें कहता कि जब बोट देने जाओ तो पुल्वामा की शहादत को याद रखना जैसे ही मैंने पुल्वामा के बाने में सुना मुझे पता लगा कि हमारे जु शहीद है एरपोर्ट आ रहे तो मैं सिधा एरपोर्ट गया हमारी सिक्य सब शहीद आये थे वहाँ पर आर्मी के लोग थे प्रदानमंत्री आ रहे थे और मुझे मतलब लिट्रली चावी से बंद किया कि आप भार नी जा सकते मैं मतलब मैंने से क्योर्टी ओलों से बोला ये मतलब ऐसे कैसे कर सकते हैं और फिर लड़के में वहाँ से निकला तो म था ही वो प्रदानमंत्री को शेनकर जाना चाहिए था राजनाथ सिंग आये थे मैं था हम लोगों ने श्रद्धानजली दी थी प्रदानमंत्री को उसी दिन जाना चाहिए था ने मगर मुझे उसमें क्या शॉक लगा कि ऐसे लग रहा था कि एक कोई बड़ा इवेंट सा ह रहा है और वहां पर प्रदानमंत्री आये हैं और ये पूरा मतलब जैसे देश को दिखा रहे हैं कि भाईया देखो काफी डिस्टेस्टफुल सा था जिस दिन ये हुआ तो ये नेशनल कॉरवेट पार्क में शूटिंग करा रहा था अपने तो ये एविलेबिल मैंने तीन और ये कुछ नी बोलना इसपर फिर एक गंटे बाद ये डोगाल जो मेरा क्लास फेलो रहा लो में मेरट में तो इसका फोन आया चाथपाल भाई आप बोल दी, मैं दो चैनल को बोल चुका था इवात, तो इनने का ने नहीं कुछ नी बोलना इस पर, मैं ठीक है मैं समझा कुछ जांच वांच कराएंगे, उसके असर पड़ेगा, कुछ भी नहीं, तीसरे दिन इनका आ गया कि पुल्वामा की शाहदत को य इमिजेटली कर देता, मैं तो वहाँ स्टूडेंस जब जमों जाते थे वर्स में, उनको एरक्राफ्ट से, दिल्ली में एरक्राफ्ट इमिजेटली मिलता है कि राएंपे, चार महिने तक एप्लिकेशन, उनकी पड़ी रही होम मिनिस्टी में, और चार महिने बाद वो खार वाज मांगे थे उनोंने, वो नहीं दिये, चार महिने तक लटकाए रखे, तो चार महिने के लिए कि क्या होल्ड पे थे? होल्ड पे थे, सब मेरे सामने नहीं आई, अगर मेरे सामने आई होती तो मैं उसमें कुछ करता, that was between CRP and Home Ministry, लेकिन ये थी कि attack हो सकता है, इसके अला सब इतना explosive ये कैसे मतलब ऐसे घूम रही थे? सिस्टम नहीं था ठीक से, और जब मैं गया हूँ फे पुलवामा होने के बाद, तो जो 10 किलो मेटर का stretch है, उसमें लगभग 8-10 link road मिलती है, एक भी sanitize नहीं थी उस दिन, बलके हम तो जब अपनी police को भेजते थे, कश्मीर की, तो पूरी road पे civil traffic बिल्कुल रोग देते थे, sanitize कर देते थे, तब भेजते थे, ना highway sanitized था, ना वो link road, और link road जहाँ highway में मिलती है, वहारी वाद यह है, कि वहाँ एक जिपसी खड़ी होनी चीए, जो उसे रोग देके नहीं, यह का फिला चला जा, CRP कर तब जाना, कुछ तो जब आप वहाँ गए, जैसे politics में हम ऐसी घटनाओं में जाते हैं, तो जब हम कहीं पहले पहुंचते हैं, कोई mind में कोई feeling आती है, तो इसमें आपकी क्या feeling आई थी, जब आप पहली बार वहाँ गएगे? आप मेरा यकीन करेंगे, I was in tears, मैंने इसको phone किया है, मुझे नहीं मिला, जब पांच बजे मेरी बात हुई, तो मैंने का हमारी गल्ती से हुआ यह, तो बोला नहीं नहीं, इस पे आपको चुप रहना है, मैं चाहता था कि कुछ सर इसमें कटने चाहिएं, जिनके से निकले, पुलवामा से, तो मुझे यह लग रहा था कि, जो आपने बोला, कि ऐसी जगह पे, strategic जगह पे, इतना explosive कहां से आ गया, कैसे आया, वो मेरे question, मेरे दिमाग में question था, सारा पाखिस्तान से आया था, इतना 600-300 किलो, यह border तो हमारा porous है, और यह इतना explosive, indigenously procureur करते तो वो बात फैल जाती, यह दस वारा क्विंटल तो आया हुआ था, उसमें से गाड़ी पूरी भरी थी explosive से, और बताया मुझे जब मैं गया, कि साब, यह तो दस वारे दिन से घूम रही थी गाड़ी, जो गाड़ी चला रहा था, उसका भी मालिक का, दोनों का terrorist record था, दोन पर इतना बड़ा कास सेंसस का मुद्ध है, बट अब आज कल बस इसरेल, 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 कास सेंसस को नहीं दिखा, पतलब जो चाहे वो अदानी हो, चाहे वो कास सेंसस हो, जो ज़रूरी बाते हैं, उसका कुछ नहीं होगा, मगर इसरेल हो, बॉलिवूड हो, क्रिकेट ह पर चलते जाएगा, अदानी तो आपने इसके चिपका दिया, वो तो छूटेगा नहीं, गाउं गाउं चल अगे अदानी का, और लोग यह कहते हैं, अदानी के हाँ इसी का रुक वो बीस हजार का आपने उठाय था, इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट कहां से आएगा, कल कोईले के प्राइस इंफलेट कर रहा है, वहां से इंडियोनीशा से कोईला नाउ में जाता है, और यहां पहुंचते उसकी प्राइस इंफलेट हो जाती है, और फिर लोगों को बिजली के लिए जादा रेट देना पड़ता है, मगर वो भी मीडिया ने कहीं नहीं उठाया मुझे खबर ये दी गई कि जिस दिन में ये करन थापर का इंटरू किया, इन्होंने बुला के सब चैनल को का के खबरदार कोई रिपोर्टिंग नहीं होगी, और अतीक अहमद का केस हो गया और उसको दस दिन तक हैडलाइन है, मैंने जब मैंने वो देखा, मैंने अपनी बहन से कहा, कि ये जो आपने पुल्वामा की बात की है, इसके कारण ये किया गया है, टोटल डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, मैंने नोटिस किया, जब आपने पुल्वामा की बात की, तो ये सब डर गए थे, लेकिन अतीक अहमद ने उसको दस दिन तक खतब कर थे, और शे जनता के पास जाते हैं, तो नहीं चलता है, जनता के पास जाते हैं, तो बहुत जल्दी जनता को बात समझा जाते हैं, तो टाइम नहीं लगता, जनता तो अवेर है देश में, इसा नहीं मालूम नहीं है, बट उन पर कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, कहां कहें, किसको कहें, उनके रिप्रेजेंटिटिव भी ऐसे गए गुजरा हैं सब पहले मैंने पार्लिमेंट में स्पीच दी कास सेंसर्स के बारे में जब मैं इसकी रिसेर्च कर रहा था मैंने देखा कि हमारे सब इंस्टिटूशन में चाहे वो मीडिया हो ब्यूरोक्रिसी हो जो OBC वर्ग है जो दलित वर्ग है जो ट्राइबल वर्ग है उनका कोई रेप्रेजेशन मतलब आप बिलीव नहीं कर सकते मीडिया में चाहे आप सबसे बड़े मीडिया होसे देख लीजिए या सारे जो एंकर्स हैं सारे रिपोर्टर देख लीजिए इसमें एक OBC नहीं है एक दलित नहीं है एक ट्राइबल नहीं है इसके बारे में आपके क्या राय है नहीं मैं तो चुके लोहिया इट रहा हूं तो लोहिया ने एक बार कहा था कि मुझे कमेटी बनानी थी गोवा कि आजादी की तो मैं जब भी कमेटी बनाऊं उसमें 48% अपरकास्ट आ जाते थे नाम मांगू तो भी वही आते थे तो इस सिस्टम बन गया यहां का इसको चेंज करने का आपकी राय क्या है एक तो इसको कंपलसरी करना पड़े का इतने परसेंट हो जैसे नोकरियों हो गया उस तरह से और दूसरे उन वर्गों में थोड़ा चेतना बढ़ानी पड़े कि तू इन पेशों में आओ इसमें इंट्रेस्टिंग बात यह है कि जो स्थिति है एक्चली इंस्टिटूशनल स्ट्रुक्चर में हिंदुस्तान में उसके डीटेल्स ओबीसी वर को भी नहीं आप में थोड़ा जच हुआ है बड़ एक्चली किसी को नहीं मालो हुआ पता ही नहीं इसाही कह रहे है क्यूं क्यूंकि पूरा जो इन्फरमेशन का सिस्टम है उसमें कोई OBC नहीं है कोई Dalit नहीं कोई ट्रॉब यह नहीं के हाथ नहीं है विए पहले में दिल्ली में तीन-चार गंटे बढ़ईयों के साथ काम किया तो मुझे बता रहे थे कि हम सोफा बनाते हैं चैर बनाते हैं टेबल बनाते हैं बगर जिस शोरूम में वू बखता है उसमें जानी सते मतलब काम हमारा महनत हमारी मगर फल हमारा नहीं कितना गुना है नहांस करके पैसा लेते हैं उसका इनको तो कुछ मिलता नहीं गरीवों को है तो अगर आप GST देखें GST भी इंडारेक्ट टैक्स है उसमें छोटे वियापारी किसान मजदूर वो टैक्स भरते हैं डी मॉनेटाइजेशन भी उनके खिलाफ अत्यार था किसान अंदोलन में तो आपने काफी कॉमेंट किया है वो भी मतलब उनके घर में से पैसे निकालने का तरीका था नहीं वो तो इनका मैं बताता हूँ अगर आप नहीं हटा होगे इस बार तो खेती को तो ये पूरी तरह खत्म मनलब किसान छोड़ के बाग जाएगा और ये कॉर् हजार बीगा जमीन थी और आज मैं जाता हूँ तो सब के लड़के शेहर में आगे हैं चुके एजुकेशन नहीं है हेल्ट सर्विसेज नहीं है और सिक्यूरिटी नहीं है तो वो बठाईदार को देके वो धीरे-धीरे खतम हो जाएगी खेती को खतम करेंगे फौज खतम क कर देते हैं इनकी मतलब इमीजिटली ये चाहिए वो सेना हो सरकार हो ब्यूरक्रिसी हो इलेक्शन कमिशन जैसे इनके हाथ पढ़ता है वो अपने लोगों को बैठा के कुछ ना कुछ उल्टाउस करा लीजिए सेंटरल यूनिवर्सिटी के जो वाइस चांसलर्स हैं पिछ सेंटरल यूनिवर्सिटी के तो बिल्कुल नहीं पा सकते हैं और जो इंटर कॉलिज के प्रिंसिपल होने लायक भी नहीं थे वो वी सी लगे हो हैं सब जगे मतलब इनका शिक्षा का सिस्टम नहीं रहा अब कंट्रोल का माइंड कंट्रोल का सिस्टम बनाने के कोशिश सवाल है कि किसान को उसकी फसल का दाम सही नहीं मिलता है और उसके चलते वो हर साल गरीब होता जाता है जो एक फसल का दाम पिछले साल था खाड का और बाकी चीज़ों का जो दाम था उसकी तुलना में इस साल में और फरक हो जाता है तो उसकी पर्चेजिंग पावर हर साल कम होती चली जाती है और उसे पता नहीं चलता है यह उसकी परचेजिंग पावर कम होती है उसको एहसास ही नहीं पता भी नहीं चलता है तो वह तो मैंने देखा जब पब्लिक मीटिंग में बताते हैं तो पता ही नहीं था है तो उन्हें सुनके बुरा लगता है फिर मैं समझाता हूं बताओ पिछले साल इतने गंडे में कितना सामान खरीदते थे इस साल कितना खरीदते हो तो सबसे पहले है कि जो पैरिटी यह ह MSP इसको लागू करना चाहिए MSP में यह नहीं कि सरकार सारी फसलों का MSP दे लेकिन MSP करने से बाजार गिरेगा नहीं और MSP है इसलिए कि बाजार एक खास जो आपने दान ते किया उससे नीचे गिरेगा तो सरकार इंटर्वीन करेगी और यह पंडी जी के जमाने से जो ना MSP पर इन्होंने किसानों से धोखा किया, जब उसकिसान कानून वापस लिए तो कहा था हम MSP करेंगे और आज तक नहीं किया, वो क्यों नहीं किया, क्योंकि अडानी ने बड़े बड़े गोदाम बना दिये, फसलें एक दाम पर खरीद ली, अगले सान उनके दाम बढ़ ज आएती है, उसके दामों पर कंट्रोल करना पड़ेगा, वो बेताहशा नहों, ताकि वो जो मैंने बताया, जो फर्क रहता है, खरीद बेच का वो नहों. जो आप कह रहे थे, ये जो अदानी जी हैं, इन्होंने पूरा जो स्टोरिज का इंफ्रस्ट्रक्चर है, अपने हातों में ले लिया है, इसका एफेक्ट मैंने जम्हू कश्मीर में देखा, इसका एफेक्ट हिमाचल में दिखता है, अलग-अलग स्टेट्स में, हर्याना पुरा मतलब इस जो स्टोरिज का इंफ्रस्ट्रक्चर है, तो जब भी ये प्राइस को मतलब उपर कर देते हैं, तो ये किसानों को मतलब नुकसान पहुचाते हैं, जब तक इनके खिलाफ बोल नहीं होगा, तब तक सुधरेंगे नहीं, या फिर सरकार बदल जाए, अभी इस हमारेंगे का जो स्टोर्यज की केपिबिलीटी होती है, उसके बाएंब साट जादा नहीं सोचती है, बाहीं बिल्कुल नहीं सोचते है, अब नॉर्थीस में भी थे मैघालय मेघालय मेघालय वो मुझे पनिश्मेंट पोस्टिंग दी गई थी गए गई थी ग़ागे तो मेगाले बहुत अच्छी जगह है, कोई ज्गडे टंटे की नहीं है रिलाक्स लोग हैं का जी रिलाक्स अच्छे लोग है संग्वा साहब कर लड़ का चीफ इनिस्टर था तो उससे बहुत बढ़िया रिलेशन्शिप रही कोई दिक्कत नहीं हुई मुझे तो मनिपूर के बार में क्या रहा है आपके वहां मतलब पूरा फेल्योर है सरकार की च जानिह सकता कुछ flप करने सकता लेकिन उसको अफिक हटानी रहा है ये जमु आनकाश्मीर का भी ऐसे मुझा घरू करते हैं पंजाब कभी ऐसे मुझा अगर थैं मनिपूर कभी ऐसे मुझे मैं इक गया मनिपूर में वहां जो आप कहरें बिल्कुल सही है वहां कोई कार पूरी क्राउड निकला ही थी आपके तो कोई कंट्रोल ही नहीं था मतलब बिलकुल एक स्टेट बचा ही नहीं है दो स्टेट बन गए है एक इस तरफ दूसरा दूसरी तरफ नौर्थीस्ट सेटल्ड था इन्हों डिस्टब कर दिया सब जगे ये कुछ ना कुछ मतलब अपना करते रहते हैं और छे महीने की बात है मैं लिखके दे रहा हूं बिलकुल नहीं आएंगे पावर में नहीं अगर जमीन पे जाएं तो बहुत नफरत है लोगों बहुत शदीद पूछिये मतावत मुझे लगता है कि हिंदुस्तान की इदुसरी राजनिदी में आज दो विचार धारां की लड़ाई है एक RSS गांधी वाली एक DRS और एक गांधी वाली और दोनों एक प्रकार से हिंदुएज्वम के एक एक विजिशन है हिंदूईजम का एक एक आहिंसा का एक भाहिचार्य का और दूसरा जू आर-सेस का जि मेरा यही सोचना है कि हिंदुस्तान कंट्री के तोर पे तभी सर्वाइव करेगा, जब वो लिबरल हिंदुजिद्म के रास्ते पिछलेगा, जो गांधी का विजन है, गांधी न ऐसे ही नहीं कहा था, गांधी न इस देश को जितना समझा था, किसी नहीं समझा था, गांगा तो देश सर्वाइव करेंगा, तो टुकडे टुकडे हो जाएगा दरवाइस, और यह कोई राजनितिक बात नहीं है, मुल्क के अस्तित्व के लिए ज़रूरी है, कि हम मिल जूल के रहें, एक दूसरे के साथ रहें, जगड़ा ना करें, नहीं, जगड़ा होगा तो मुल् सर्वाइस से लट रहें, तो आपके मतलब, सजेशन, राए क्या हैं? मेरी राए है कि अपने लोगों में यह प्रचारित हो ठीक से, गांधी का, कॉंग्रेस का जो विजन है, कि यह हम क्यों इन से डिफरेंट हैं, यह क्या चाहते हैं, वो क्यों आपके हक में नहीं है, यह लोग भी नहीं बोलते हैं, उनको यह बोलना चाहिए. और जो आप कह रहे थे, जो क्रिस्टलाइजेशन होना चाहिए, पॉलिटिकल लोगों की माइंड में, कि भाई यह अब यह राजनेतिक लड़ाई नहीं है, अब यह आइडिलोजिकल लड़ाई है, वो क्रिस्टलाइ नहीं सोचता है, जैसे सोचना चाहिए, और वो जो ब्रॉडर इशूस हैं, उन पर राय नहीं बनाता है, राय जाहिर नहीं करता है, उस पर खड़ा नहीं होता है, तो वो हम पॉलिटिकल लोगों करना पड़ेगा, और इसमें यह भी है कि, जो जैसे मैंने कहा कि, इन्फोर का सिस्टम तो वन वे हो गया है, उसमें आप की बात तो आएगी नहीं, जो दूसरी बात है वो आएगी, और लेकिन एक अच्छी चीज होई है, कि लोगों ने टीवी देखना बंद कर दिया, भरोसा चला गया है, इस वक्त हम लोगों की एकी स्टेंथ है, that is social media, हम लोगों है, इस सब को इन्होंने control कर दिया, one-sided कर दिया, लेकिन अच्छी बात है कि लोग भी उसको समझ गया है, तो इनकी बात को यकीन ने करते हो, कहते हैं, ने ने यह तो गड़बड़ है, आपने कहा कि social media में मतलब हमारा थोड़ा सा असर है, बट हमारे मेरे accounts को तो पूरा surprise कि किया जाता है, जैसे चाहे वो मेरी YouTube हो, Facebook हो, आप के होगा, पर आपके समर्थन में जो लोग करते हैं, वो उसे नहीं रोक सकते हैं, मगर जो ही है आपकी strength, जो central मेरा account है, उसको तो पका रोकते हैं, मेरा YouTube account को तो पूरा दबा रखते हैं, मेरा भी कुछ नहीं है, कहीं में बात बोलते हैं, वो फैलती है, मैंने देखा है कि जब भी सरकार पे कोई pressure आता है, जैसे अगर कास census की बात हो, अदानी की बात हो, MSP की बात हो, किसानों की बात हो, तो ये कोई ना कोई gimmick निकाल देते हैं, और अभी मैंने देखा कि जब मैंने पार्लमेंट में अदान स्पेशल सेशन के अंदर भारत या इंडिया का discussion की बात होई, और फिर एंड में women's bill की बात होई, और women's bill भी वैसा कि वो 10 साल में आएगा, आज नहीं आएगा, तो ये इनका ये तरीका जो है, चाहे वो पुलवामा हो, women's bill हो, distract करने का इनका बहुत effective तरीका है, ये दो ती इसी भी चीज़ को वो बना देता है, इवेंट, छोटे-छोटी चीज़ का और उसका अपने पक्ष में इस्तेमाल कर लेते है, women's bill का भी इसने ये किया, और ओरतों को कुछ मिल नहीं रहा है, और एहसास ये करा दिया, पता नहीं कितना बड़ा काम कर दिया, मतलब शो उनको पथर लगवाना था कि मैंने बनवाई थी एक पार्लिमेंट, लेकिन वो हर चीज़ को उसी तरह से बहुत मेगलो मेगली नियक की तरह करते हैं, जैसे पुराना हाउस है, उसमें अगर आप एक्सपैंशन करना चाहते हैं, तो सेंट्रल हॉल में आप लोकसभा डाल द तो निकसी में सेंट्रल हॉल कर लेते हैं, तो प्रॉब्लम ही नहीं थी, बट प्रॉब्लम क्रियेट करके, शो करके, पूरा वतलब, इससे देश को काफी नुकसान होता है, लोग इसको समझ रहे हैं, लोग ना समझें तो दिक्कत है, लोग हर चीज समझ रहे हैं, मैं तो बिल्कुल नीचे तक जाता हूं, वो सब बोल रहे हैं इसचीज को, किसाब इसको करना वरना कुछ नहीं है, यह सही करता रहता है, और एक्चली जब मैं इनके भाशन सुनता हूं, और इनकी जो पॉलिसी देखता हूं, तो एक्चली डेप्थ नहीं है, डीटेल में ही जात करना है, और वो उस तरह से जो जवाब देही जनता के लिए होती, वो महसूस भी नहीं करते हैं, आपने काफी बहुदुरी के साथ जो पुल्वामा के बारे में बोला, आपने जो अदानी के बारे में बोला, तो फिर आपको धंकाया गया, CBI इंक्वाइरिंग कर आएगी, मैंने शिकायत की, जिनकी की, उनका आज तक इंटरोगेशन नहीं हुआ, मेरे हाँ तीन-तीन बार आ गए, मेरे स्टाफ के लोगों के फोन ले गए, CBI वाले, मैंने का वह तुम कुछ कर लो, मेरा कुछ नहीं विगाड सकते, मैं तो फकीर हूँ, मेरे बेना कुछ है, तो त मजबूरी है, उनकी मजबूरी है, क्या करें को? हम बात कर रहे हैं, तो इसके बाद में आपको पर भी थोड़ा आकरमन करेंगे, जब भी हम किसी दो बात करते हैं, एक दम आकरमन चुरू होन्पे, आपको कोई फरक्त नहीं पड़ता, तेंक्यू, बहुत अच्छा लगा, अभामे लगाते चाहला बंद चुको